Very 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 good morning, good evening, good afternoon everyone. P Avinash Sancheti from Navin Classes Kolkata. And आज का ये वीडियो CA Inter स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत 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 इंपॉर्टेंट वीडियो है। जो भी बच्चा इस वीडियो को शुरू कर रहा है लास्ट तक देखना है। आप चाहो तो 1.5x की स्पीड पर देखना, बट एक भी बात छोड़ना नहीं है, आपको लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट करना है। सर आज आप क्या डिस्कस करने वाले हो? आज मैं डिस्कस करने वाला हूं एग्जाम से पहले जो एक महीना अब आपके पास बचा है, आप किस तरीके से इस एक महीने, एक महीने में अपनी प्रिपरेशन करोगे ताकि आप अपना एग्जाम बहुत अच्छी तरीके से दे सको। ये एक महीना बहुत ही वाइटल होता है। जो आपने लास्ट छह महीने, सात महीने, आठ महीने, दस महीने मेहनत की है, आपने टॉयल किया है, आपने क्लासेस की है, उस पूरी मेहनत को प्रॉपरली समराइज करके एग्जाम में उसको एग्जीक्यूट करने के लिए इस एक महीने को प्रॉपरली यूटिलाइज करना बहुत जरूरी है। मैं इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड करूंगा। फर्स्ट, और दो स्टूडेंट जो सिर्फ एक ग्रुप के लिए अपीयर कर रहे हैं, या ग्रुप वन या ग्रुप टू जो भी आपका बाकी है, या पहली बार एग्जाम दे रहे हो बट एक ग्रुप के लिए आप अपीयर कर रहे हो। एंड सेकंड, फॉर दो स्टूडेंट जो दोनों ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, उनको कैसे प्रिपेयर करना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले जो स्टूडेंट सिर्फ एक ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, आप सारे बच्चों को एक वार्निंग है। वार्निंग, क्या वार्निंग? अभी तो बहुत टाइम पड़ा है, हो जाएगा सर, आराम से पढ़ते हैं सर, बारह-बारह घंटा कौन पढ़ेगा सर, एक ही तो ग्रुप है, चार सब्जेक्ट है सर, दिन में पांच पांच छह छह घंटा पढ़ रहे हैं सर, बहुत मजे से पढ़ाई हो रहा है। नहीं करना है मेरे बच्चे, एग्जाम को सीरियसली लेना चालू कीजिए। एग्जाम को सीरियसली नहीं लेंगे, चाहे चार सब्जेक्ट हो या आठ, पास होना is never possible. So please please please, जो बच्चे सिर्फ एक ग्रुप के लिए एग्जाम में बैठने वाले हैं, आपको इस लास्ट महीने में अपने आप को गियर अप करना है। सारे ही बच्चों को एक 10 टू 14 आवर्स के बीच की, 10 टू 14 आवर्स के बीच की रूटीन बनानी है रेगुलर पढ़ाई करने की। इससे नीचे कोई भी पढ़ाई is not accepted in the last month. तो सबसे पहला, जो सिर्फ एक ग्रुप दे रहे हैं, प्लीज गियर अप कीजिए। 10 से 14 घंटे का रूटीन बनना चाहिए। उससे कम पढ़ाई अगर आप कर रहे हो, you are under utilising the potential, जिससे आपको एग्जाम देते समय बहुत सारी मुश्किलें का सामना करना पड़ सकता है। सर इस लास्ट मंथ में हम लोगों को करना क्या है? देखो, इस लास्ट मंथ में total there will be 3 steps in preparing. 3 steps. Step number 1, I want everyone to appear for mock test. अगर आप सिर्फ एक ही ग्रुप का एग्जाम दे रहे हो, I want you all to appear for at least 2 mock test in the month of, in the last month before exam, at least 2 mock test. एक मॉक टेस्ट पहला 10 डेज के अंदर आपको देना चाहिए।
जैसे एक तारीख, तीन तारीख, पांच तारीख, सात तारीख, या दो तारीख, चार तारीख, छह तारीख, आठ तारीख। ये मॉक टेस्ट आप दोगे। मॉक टेस्ट से जो गलतियां आपको पता चलेगी, जहां जहां आप मिस्टेक कर रहे हो, जो पोर्शंस आपके वीक वीक बच रहे हैं, एक हफ्ते का टाइम देकर उन सारी चीजों को अक्रॉस ऑल सब्जेक्ट्स आप प्रॉपरली रिवाइज करोगे। एंड then आपको फिर दूसरा मॉक टेस्ट के लिए अपीयर करना है, which can be like sixteen, eighteen, twenty and twenty second. इस तरीके से आपको दो मॉक टेस्ट अपीयर करने चाहिए। सर मॉक टेस्ट कहां से अपीयर करें? सर नंबर वन, आप institute mock test last month में मॉक टेस्ट अपीयर लेते हैं, आप इंस्टीट्यूट के मॉक टेस्ट पेपर देख सकते हो। सर वो पेपर बहुत ईजी आते हैं सर, वो करने से तो कॉन्फिडेंस आता ही है कि हम सब कर लेंगे। देखो पेपर कोई ईजी नहीं होता, कोई टफ नहीं होता। जब आप इंडिविजुअल चैप्टर वाइज कर रहे हो तो हर चीज इजी लगता है, जब तीन घंटे बैठ के सारे चैप्टर्स को एक साथ करना होता है तो एवरीथिंग सीम्स डिफिकल्ट। जो बच्चे को कुछ नहीं मिल रहा है वो इंस्टीट्यूट जो अपना मॉक टेस्ट पेपर दे रही है उनको अच्छी तरीके से तीन घंटे बैठकर सॉल्व करे। अदरवाइज अगर आप चाहो तो Navin Classes हर टर्म में mock test papers, mock test conduct करता है बच्चों के लिए। आप चाहो तो www.navinclasses.com पर जाओ। अगर आज तक आपने साइन अप नहीं किया है, साइन अप कर लो। आप अगर फ्री रिसोर्सेज में जाओगे तो आपको CA Inter मॉक टेस्ट का एक कोर्स दिखाई देगा, जिसके अंदर हमारे मॉक टेस्ट के पेपर्स दिए हुए हैं जिनको आप सॉल्व कर सकते हो तीन घंटे बैठकर, और फिर उनके आंसर्स भी दिए गए हैं जिनके एग्जाम्स देने के बाद जब आप उस आंसर से अपना आंसर चेक करके आप अपनी परफॉर्मेंस को जान सकोगे। सर आप चेक करके दे दोगे क्या? It is never possible for us to check each and every paper. And ऐसा नहीं है हमने कोई टीम बैठा रखी है जो हमारे बिहाफ में वो काम करते हैं फिर आपको रिजल्ट देते हैं, ऐसा नहीं है। सो, हम आपको टेस्ट पेपर देंगे, हम आपको पूरा प्रॉपर सोल्यूशन देंगे किस तरीके से आपको लिखना चाहिए। आपको अच्छे से तीन घंटा पंद्रह मिनट टेस्ट देना है एंड उसके बाद बैठ के एक बार चेक करना है फॉर फिफ्टीन मिनट्स आपने कहां कहां मिस्टेक की है, और उन्हीं मिस्टेक के ऊपर आपको अपना काम करना है। तो सबसे पहला आपको मॉक टेस्ट देना है। मैं चाहता हूं जो सिर्फ सिंगल ग्रुप दे रहा है वो दो मॉक टेस्ट के लिए अपीयर करे। सर अकाउंट्स, कॉस्ट और टैक्स के मॉक टेस्ट तो सर दे देंगे। सर लॉ का मॉक टेस्ट देने में ना थोड़ा सा सर ऐसा लगता है कि सर इतना तीन घंटा बैठ के थ्योरी लिखना पड़ेगा, तो सर लॉ का मॉक टेस्ट नहीं दे तो चलेगा। मैं तो बोलूंगा एवरी सब्जेक्ट इज इंपॉर्टेंट, कोई भी सब्जेक्ट को छोड़ना नहीं चाहिए। अगर आप पूरा मॉक टेस्ट पेपर नहीं भी लिख पाते हो तो कम से कम एक लिखो, और दूसरा मॉक टेस्ट क्या करो, आपने क्वेश्चन पढ़ा प्रॉपरली, आप प्रोविजन कौन सा है, खाली एक सिंगल लाइन में ये प्रोविजन, ये कंक्लूजन, ये प्रोविजन, ये कंक्लूजन, ये आंसर, इस तरीके से आप एक घंटे बैठकर पूरे पेपर को प्रॉपरली रीड करके उसके सोल्यूशन को शॉर्ट में लिख लो एंड then चेक करो आपने सब कुछ सही किया या नहीं किया। आई एडवाइस पहला पेपर आपको पूरा देना चाहिए एंड दूसरा पेपर आपको इस तरीके से आप करना चाहो तो भी आप कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से आपको ये काम करना चाहिए।
तो पहला काम हो गया मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट के बेसिस पे सात दिन रिवीजन, फिर सेकंड मॉक टेस्ट के लिए अपीयर करना। उसके बाद दूसरा काम आपका रहेगा, आप अभी से लेकर, अभी जब ये वीडियो आप देख रहे हो वहां से लेकर till the last day before exam, जो फर्स्ट एग्जाम शुरू होगा उस एग्जाम की डेट तक आप दिमाग में डाल लो। एग्जाम की डेट से चलो तीन दिन हटा दो, तीन दिन आप पहला वाला पेपर पढ़ोगे, चाहे एडवांस अकाउंट्स हो चाहे अकाउंट्स हो, जो भी ग्रुप आप दे रहे हो, पहला वाला पेपर आप एग्जाम से तीन दिन पहले पढ़ते हो, उसमें और कुछ हाथ नहीं लगाना है। उससे पहले तक आपको आपके थ्योरी सब्जेक्ट्स, अगर आप ग्रुप वन की बात कर रहे हो टैक्स और लॉ रोज पढ़ना है, अगर ग्रुप टू की बात कर रहे हो ऑडिट EISSM आपको रोज पढ़ना है, आप इको को भी उसमें इंक्लूड करके उसको भी रेगुलर पढ़ाई में ला सकते हो। सबसे बढ़िया तरीका होगा आप हर थ्योरी सब्जेक्ट को, हर थ्योरी सब्जेक्ट को दिन में तीन तीन घंटे का टाइम दोगे। आपका मान लो ग्रुप वन है तो मेरे को तीन घंटे दिन में लॉ पढ़ना है, रिवाइज करना है, तीन घंटे दिन में टैक्स पढ़ना है, रिवाइज करना है। इसमें क्या कर सकते हो आप, दो से ढाई घंटे आप रिवीजन करो, हाफ एन आवर आप सिर्फ क्वेश्चंस बनाओ। क्वेश्चन कहां से बनाओगे? पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन ले सकते हो, आरटीपीज ले सकते हो, इंस्टीट्यूट का मटेरियल ले सकते हो। आधी घंटे डिवोट करो सिर्फ क्वेश्चन सॉल्विंग में, जिससे फायदा क्या होगा, जैसे जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करते जाएंगे आपका जो रिविजन है वो बहुत कंक्रीट होता चला जाएगा और उससे आपको कभी भी वो भूलने वाली प्रॉब्लम वापस नहीं है। आपको आज से लेकर लास्ट डे तीन दिन बिफोर एग्जाम तक आपको अपने थ्योरी सब्जेक्ट रेगुलरली पढ़ने हैं, थ्योरी सब्जेक्ट को छोड़ना नहीं है। बहुत बच्चे ऐसा करते हैं, सर मेरे पास थर्टी डेज है, मान लो सर मेरे पास ट्वेंटी फाइव डेज है, मैं एक काम करूंगा सात सात दिन हर सब्जेक्ट को दूंगा और मैं इस तरीके से पूरा कवरेज करूंगा। इससे प्रॉब्लम क्या होती है, जो पहला सब्जेक्ट आप सात दिन पढ़ते हो वो धीरे धीरे आगे आगे जाते आप भूल जाते हो। तो it is better, it is advisable जब आप सिंगल ग्रुप दे रहे हो आप सारे सब्जेक्ट्स को साथ में लेकर चलो। तो थ्योरी आपको तीन घंटा करके रोज दोनों सब्जेक्ट पढ़ने हैं, छह घंटा इधर चला गया, balance four to six to eight hour जो भी आपके पास है आप अपने प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स को दोगे। अगर अभी भी कोई ऐसा चैप्टर है जो आपने रिवाइज नहीं किया है अभी तक, अब आप रिवाइज करने बैठोगे, पहले उन वीक पोर्शंस को आप रिवाइज करोगे। अगर आप मान लो अकाउंट्स का वीक पोर्शन रिवाइज कर रहे हो तो कॉस्ट के स्ट्रॉन्ग पोर्शंस की प्रैक्टिस करो, सो that दोनों का टफ टफ पोर्शन उठाएंगे तो पढ़ने का मन नहीं करेगा। एक का मैंने तीन घंटे चार घंटे देके एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किया और एक का मैंने इजी इजी टॉपिक प्रैक्टिस कर लिया, सो that मेरा अकाउंट्स भी चलेगा कॉस्ट भी चलेगा। इस तरीके से एक टॉपिक, दो टॉपिक, तीन टॉपिक अकाउंट्स के कर लिए वीक वाले, वो स्ट्रेंथ में आ गया। फिर आप यही काम करो कॉस्ट के साथ। इस तरीके से आप पहले कॉस्ट का वीक टॉपिक्स कर लो, फिर उसके बाद उसका स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स कर लो। इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, अपनी पूरी डे की रूटीन को पढ़ाई में लगा सकते हो। सर जिस दिन हम टेस्ट देंगे, <clears throat> जिस दिन आप टेस्ट दोगे उस दिन पढ़ने का रूटीन को दस घंटे कर लो और चार घंटे का टेस्ट डाल लो, जिसमें तीन घंटे का टेस्ट होगा और एक घंटा उसका चेकिंग वगैरह में लगेगा। इस तरीके से आप अपनी रूटीन अब आगे मेंटेन करते चलो।
अब सर लास्ट में how to revise before day of exam, before date of exam आपको क्या करना है वो मैं बताऊंगा, बट अभी लास्ट एक मंथ में जो आपका लास्ट 10 दिन रहेगा उसमें भी आपको अभी से प्लानिंग करके रखनी है सो that आप उसको अच्छे से यूटिलाइज कर सको। क्योंकि लॉ और टैक्स या ऑडिट या ऐसे सब हम रोज पढ़ने वाले हैं, हमको उन सब बारे में चिंता नहीं करना। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स में हम क्या करेंगे, जैसे मान लो मेरा अकाउंट्स एग्जाम है 1 या 2 तारीख से शुरू होगा, उससे पहले 3 या 4 दिन डिपेंडिंग ऑन आपका स्ट्रेंथ, अगर आपको लगता है आप अकाउंट्स में स्ट्रांग हो तो आप 3 दिन ले सकते हो, अगर आपको लगता है आप वीक हो तो आप 4 दिन ले सकते हो। 3 से 4 दिन सिर्फ मैं अकाउंट्स पढ़ूंगा, मैं दूसरे सब्जेक्ट को हाथ नहीं लगाऊंगा। ये करने से क्या होता है, जो आपका पहला एग्जाम होता है उसके लिए आप प्रॉपरली, प्रॉपरली तैयार हो पाते हो एंड आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है जब आपका पहला एग्जाम अच्छा जाता है। उस 3 या 4 दिन मैं सिर्फ अकाउंट्स पढ़ूंगा। अकाउंट्स कैसे पढ़ना है लास्ट 3-4 दिन में, उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा, इसी चैनल पे आएगा, आप इस चैनल में वो वीडियो देख सकते हो कि लास्ट 3-4 दिन में अकाउंट्स की प्रिपरेशन कैसे करनी है। उससे पहला 3-4 दिन आप अपने कॉस्ट के पेपर को दे दो, जिसमें आप क्या करोगे, उस 3-4 दिन में अकाउंट्स नहीं पढ़ूंगा क्योंकि अकाउंट्स मेरे को आगे का 4 दिन रोज पढ़ना है। उस 3-4 दिन मैं सिर्फ कॉस्ट पढ़ूंगा। कॉस्ट में क्या करना है, जो कॉस्ट के ऐसे टॉपिक्स है जो आप एक हफ्ते तक याद रख सकते हो, 10 दिन तक याद रख सकते हो, आप उन टॉपिक्स को अभी रिवाइज करके कंप्लीट कर दो। होता क्या है, मान लो लॉ एग्जाम देकर आए, कोई कारण से तबीयत खराब हो गया या लॉ का थोड़ा सा पेपर खराब गया, मूड खराब हो गया, तो आपका क्या होता है ना, टाइम रिवीजन ऑफ कॉस्ट का टाइम थोड़ा चला जाता है। और उस समय हम देखते हैं कि बच्चा पूरा सिलेबस रिवाइज करके नहीं जा पाया, आधा अधूरा रिवाइज करके वो एग्जाम हॉल में जा रहा है। अगर थोड़ा पोर्शन आप अभी रिवाइज करके छोड़ दोगे तो क्या होगा, एग्जाम, लॉ एग्जाम दे के जैसे ही मैं आऊंगा, मैं सबसे पहले क्या करूंगा, जो टॉपिक मैंने पहले रिवाइज नहीं किए थे मैं पहले उनको रिवाइज करके कंप्लीट करूंगा। उसके बाद टाइम बचा तो मैं वो वो वाले टॉपिक्स भी रिवाइज कर लूंगा जो मैंने 7 दिन पहले ऑलरेडी कर रखे हैं। इससे कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि मेरे को ऑलरेडी आधा रिवीजन किया हुआ है, मेरे को डरने का दरकार नहीं है। कोई भी कंटिजेंसी आती है जिसके कारण आपका टाइम वेस्ट होता है, तो क्योंकि आपने 7 दिन 10 दिन पहले रिवीजन कर रखा है, आपको टेंशन लेने का दरकार नहीं है। तो आप अपने लास्ट 7 डेज बिफोर एग्जाम इस तरीके से शेड्यूल करो, 4 दिन अकाउंट्स 3 दिन, या 3 दिन अकाउंट्स 4 दिन कॉस्ट, या 4 दिन अकाउंट्स 3 दिन कॉस्ट। उससे पहले तक आपको मॉक टेस्ट देना है। लॉ, टैक्सेशन या ऑडिट, EISSM आपको रेगुलर पढ़ना है, उनको छोड़ना नहीं है। सर हम लोग जो रिवीजन करते हैं सर, वो रिवीजन कहां से करें? हमने मैराथन वीडियोस ग्रुप 1 के अकाउंट्स और कॉस्ट के मैराथन वीडियो लेटेस्ट नवंबर 22 एग्जामिनेशंस के लिए हमने डाल रखे हैं, वो आप रेफर कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल से। इसी यूट्यूब चैनल में आप चले जाओ, आपको मैराथन के सारे वीडियोस दिख जाएंगे। एडवांस अकाउंट्स और एफएम के मैराथन के वीडियोस भी we will be uploading, so आपको उन मैराथन से ये 4 सब्जेक्ट इजीली कवर हो जाएंगे। साथ साथ आपको अपने सिर्फ थ्योरी सब्जेक्ट्स पे ध्यान देना।
ये उन बच्चों के लिए जो सिर्फ एक ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं। जो बच्चे दोनों ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए चीजें थोड़ी डिफिकल्ट रहेंगी, बट डरने का बात नहीं है। अगर आपने दो ग्रुप सोचा था तो आपने अभी तक की पढ़ाई वैसी ही कर रखी होगी, आपने अभी तक अच्छी से खासी मेहनत कर रखी होगी, अब उस मेहनत को सही से चैनलाइज करने का टाइम आ गया है। जो दोनों ग्रुप का एग्जाम दे रहे हैं, मैं तो हमेशा बोलता हूं और मैं कंडक्ट भी करता हूं कि आपको एग्जाम एक, एक टेस्ट दो मंथ पहले बिफोर एग्जाम दे देना चाहिए और लास्ट मंथ में एक टेस्ट देना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी एक टेस्ट दे दिया तो वेरी गुड, अगर आपने टेस्ट नहीं दिया है तो लास्ट मंथ में आपको एक टेस्ट के लिए अपीयर करना है फॉर ऑल एट सब्जेक्ट्स। वापस वही बात आती है, सर लॉ ऑडिट EISSM के टैक्स देने का, सर टेस्ट देने का मन नहीं करता है। अगर आपको टेस्ट देने का पूरा तीन घंटे बैठने का मन नहीं है, मैं तो बोलूंगा करना चाहिए, लॉ का तो करना ही चाहिए ताकि एक ग्रुप आपका बहुत स्ट्रांग हो जाए। ऑडिट EISSM में आप क्या कर सकते हो, आपने क्वेश्चन पढ़ा, आप शॉर्ट में उसका आंसर लिखो और चेक करो कि आपने जो लिखा वो पॉइंट्स मैच कर रहे हैं कि नहीं। EISSM में क्या आपने क्वेश्चन पढ़ा, उसके पॉइंट्स खाली लिख लो एक पीस ऑफ पेपर में एंड चेक करो जो पॉइंट्स आप लिख रहे हो वो वो पॉइंट सही है या नहीं है। साथ साथ जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है उनकी प्रैक्टिस के लिए आपको टेस्ट देना जरूरी है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करके जाओगे आप एग्जाम में उनको प्रॉपरली अटेम्प्ट कर पाओगे, नहीं तो आप प्रॉपरली अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आपको प्रॉपरली सॉल्व करने चाहिए जब आप टेस्ट देने बैठोगे। एक टेस्ट आपको देना चाहिए और वो टेस्ट कब होगा? First ten fifteen days, first fifteen days of your last month. पहले पंद्रह दिन के अंदर आप अपना फर्स्ट टेस्ट देके उसको कंप्लीट करो और उन टेस्ट की गलतियों के बेसिस पे आप अपना आगे रिवीजन शेड्यूल बनाओ। अब सर हमारे लिए रिवीजन कैसे होगा? आप टेस्ट जब देते रहोगे तब तो आपको रिवीजन अपना करते रहना ही है। ऐसा नहीं है कि आज मेरा अकाउंट्स का टेस्ट है तो मैं सिर्फ अकाउंट्स दो दिन पढ़ूंगा, ये करने की जरूरत नहीं है। अगर अकाउंट्स के कुछ वीक पॉइंट्स है जो आप भूल जाते हो, सिर्फ उनके रिवीजन पे ध्यान दो, बाद बाकी आप अपना दूसरी चीजें पढ़ते रहो, आप उन सब चीजों को मत छोड़ो। आप अपना पढ़ाई नॉर्मल सीक्वेंस में चलाओ। आपको जो सब्जेक्ट का टेस्ट आने वाला है उससे एक दिन पहले जो जो वीक पोर्शन है एक बार रिवाइज कर लो, ताकि एग्जाम में आए तो हम एक बार उनको गो थ्रू करके जाएंगे तो हम इजीली पेपर लिख पाएंगे। आपको अभी क्या करना है, लॉ, जीएसटी, ऑडिट, EISSM, ये जो आपके सब्जेक्ट्स है ये आप यहां से लेकर लास्ट डेट तक रेगुलर पढ़ोगे। एग्जाम से पहले तीन से चार दिन अकाउंट्स के लिए, उससे पहले तक ये थ्योरी सब्जेक्ट्स आपको रेगुलर पढ़ने हैं। मैं आपको तीन तीन घंटे पढ़ने नहीं बोलूंगा क्योंकि आपने ऑलरेडी मेहनत कर रखी है। आपको इन सब्जेक्ट्स पर एक घंटा रेगुलर बेसिस पे देना है। एक घंटा लॉ पढ़ेंगे, एक घंटा ऑडिट, एक घंटा EIS, एक घंटा SM। धीरे धीरे बट रेगुलर बेसिस पे पोर्शन कवर करते चलेंगे, सो that हमको मेरा सब्जेक्ट से टच भी ना छूटे और मेरा कवरेज भी होता जाए, मैं बोर फील भी ना करूं। पढ़ाई कैसे करनी चाहिए? सुबह उठे, एकदम मूड फ्रेश, नहा के पढ़ने बैठे। आपको क्या करना है, मान लो आपने जीएसटी उठा लिया, एक घंटा हम इसको प्रॉपरली रिवाइज करेंगे। एक घंटा आपने जीएसटी पढ़ा, आपने उसका मान लो एक छोटा सा चैप्टर कवर कर लिया। उसके बाद आप अपना प्रैक्टिकल कोई भी चीज, मान लो आपको कॉस्ट में प्रॉब्लम है, अकाउंट्स में प्रॉब्लम है, जो भी आपका प्रैक्टिकल में प्रॉब्लम है वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट लेके दो तीन घंटे का टाइम देके अच्छे से उस चीज को आगे बढ़ाओ। फिर आप एक थ्योरी सब्जेक्ट उठा लो, फिर थोड़ा प्रैक्टिकल करो, फिर एक थ्योरी सब्जेक्ट उठा लो। ऐसे करके थ्योरी सब्जेक्ट को through out the day divide कर दीजिए, सो that आपका प्रैक्टिकल और थ्योरी एक सीक्वेंस में चल सके और आपको कभी ऐसा नहीं लगे कि यार थ्योरी थ्योरी पढ़ रहे हैं, पढ़ने का मन नहीं कर रहा है। वो अब लास्ट एक महीने में बोरियत आपके मन में नहीं आनी चाहिए। लास्ट एक महीने में एक भी दिन अगर आपका वेस्ट होता है तो that cost you a huge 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 amount of loss. तो एक भी दिन वेस्ट ना हो, इसके लिए आपको इंटरेस्ट रहना चाहिए हर दिन। उसके लिए आपको इस तरीके से अपने पूरे दिन को बांट देना चाहिए, theory practical, theory practical, theory practical. और आपकी रूटीन कम से कम बारह से चौदह घंटे की होनी चाहिए रेगुलर। आपको इसी बेसिस पे पढ़ाई करना है। तो अभी से लेकर मान लो लास्ट एग्जाम से पहले, अकाउंट्स एग्जाम से पहले चार दिन छोड़कर आपको रोज थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ने हैं, एक मॉक टेस्ट देना है। अब सर प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स का क्या करना है? अभी आप थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करते चलो। अकाउंट्स एग्जाम से पहले चार दिन आप अकाउंट्स पढ़ रहे हो या तीन दिन अकाउंट्स पढ़ रहे हो, उससे पहले दो दिन आप अलॉट करो कॉस्ट के सब्जेक्ट को, और कॉस्ट के सब्जेक्ट के कुछ चैप्टर्स जो आपको लगता है आज पढ़ेंगे सात दिन याद रहेगा, उन चैप्टर्स का रिवीजन करके उस दो दिन में छोड़ दो, सो that मेरे कॉस्ट के तीन चार पांच चैप्टर अगर मैं रिवाइज कर लूं तो एग्जाम से पहले मेरे को ज्यादा प्रेशर नहीं होगा। पहले मैं उन चैप्टर्स को देखूंगा जो मैंने उस समय रिवाइज नहीं किया, उसके बाद ये चैप्टर्स को वापस गो थ्रू करूंगा। नहीं भी टाइम मिला तो टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, मैंने सात दिन पहले पढ़ा है, मेरे को याद है। दो दिन कॉस्ट को दिया, उससे पहले दो दिन आप एडवांस अकाउंट्स को दो, दो दिन एफएम को दो। आप चाहो तो यहां दो दिन आप डीटी को भी दे सकते हो। तो इस तरीके से मान लो इक्कीस और बाईस तारीख आपने एफएम को दे दिया, तेईस और चौबीस तारीख एडवांस अकाउंट्स को दे दिया, पच्चीस छब्बीस तारीख डीटी को दे दिया, सत्ताईस अट्ठाईस तारीख आपने दे दिया कॉस्ट को, फिर उनतीस तीस इकतीस, इस तरीके से जो बचे हुए दिन है वो आप अकाउंट्स को दे दो। थ्योरी सब्जेक्ट क्योंकि रोज पढ़ रहे हैं उनके लिए अलग से दो दिन देने की जरूरत नहीं है, बट प्रैक्टिकल सब्जेक्ट को अगर आप टेस्ट देने के बाद अपनी काम, अपनी कमियां देख लिया, कमियां को सुधार लिया, दो दो दिन देकर कुछ कुछ पोर्शंस रिवाइज करके साइड कर दो, सो that अगर बिफोर एग्जाम मेरे को टाइम कम भी मिले तो डरने का नहीं है, सर अभी रिवाइज किए थे दस पंद्रह दिन पहले, सर ये सब चैप्टर्स याद है, हम बहुत ईजिली रिवाइज कर पाएंगे। जैसे एग्जाम्पल दे देता हूं आपको ताकि आपको समझने में ईजी हो। एडवांस अकाउंट्स में buyback, ESOP, internal reconstruction, liquidation, ये कर लीजिए।
ये चार चैप्टर सलटाए हुए रहेंगे तो कम से कम चार चैप्टर बाद में कम पढ़ना पड़ेगा। कुछ छोटे-छोटे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो बहुत इजी है और जो याद भी रहते हैं, जैसे accounting standard 9 revenue recognition, A S four, A S five, ये सब टाइप के ए एस जो आज आप पढ़ते हो और आपको याद रहेगा 10-15 दिन, उसको अभी से करके आप सलटा दीजिए। इस तरीके से आपको अपनी पूरी पढ़ाई करनी है ओवर द लास्ट 1 मंथ। तबीयत का ध्यान रखें, तबीयत खराब ना करें। अभी लास्ट एक मंथ में जितना हो सके घर पर रहे, बाहर ना निकले। जितना पढ़ाई करना है सब घर पे करना है, हमको बाहर नहीं निकलना है ताकि मेरा एक मिनट भी दिन में वेस्ट ना हो। कुछ समय अपने आप को दे, जब आप शाम को या सुबह थोड़ा वॉक पर जाएं, सो दैट उस समय आप सोच सके, दिन को प्लान कर सके, ताकि आप अकॉर्डिंगली पढ़ाई अच्छे से कर सके। और जितना हो सके मोबाइल फोन से दूर रहें। जितना ज्यादा मोबाइल फोन में अंदर रहेंगे उतना कम टाइम पढ़ाई को दे पाएंगे, तो जितना कम मोबाइल फोन यूज कर सके वो आपके लिए बेहतर रहेगा। अब लास्ट 3 दिन डे बिफोर एग्जाम कैसे पढ़ना है, मैं और नवनीत सर आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहेंगे। आप उन वीडियोस को देखते जाइएगा और उसी हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइएगा। पूरे एग्जाम सीजन हम लोग आपके साथ रहेंगे ताकि आप प्रिपरेशन अच्छे से करके एग्जाम दे सको। Thank you so much everyone. Follow this guideline, share with all. All the best everyone. Bye bye.